किसान बाइओ जब हमारी धान की फसल 20-25 दिन की हो जाए तो हमें ऐसी कौण सी खाद डालनी चाहिए जिससे हमारी धान की फसल अच्छी ग्रोध करें और कल्लो का ज्यादे से ज्यादा फूटाव करें ताकि हमारी पैदावार जो है अच्छी निखल के आए तो किसान से एक ऐसी खाद के बिसे में बताने वाले हैं जो आपके धान की ग्रोथ को इतनी बहतरीन करेगा और ग्रोथ को इतना फास्ट रखेगा टेलिरिंग इतनी अच्छी होगी कल्लों का फुटाव इतना अच्छा होगा पडोसी भी यही कहेगा कि इनकी धान की फसल में 15 दिनों क अंदर इतने कल्लों का फुटाव कैसे हो गया तो मैं इसके बिसक्रमा स्वागत करता हूं हमारे और आपके अपने यूटूब चैनल इसके आन नोलज में किसन भायों आज का टोपिक है कि धान की फसल में हमें ऐसी काउन सी खाद डालनी चाहें जिससे हमारी धान की फसल अ अपनी धान की फसल में अगर आप पहला खाद डालने हैं तो आपने इस खाद को अगर डाल दिया तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं किसन भायों कि आपके धान की ग्रोथ इतनी अच्छी होगी टेलरिंग इतनी फास्ट होगी और कल्लों का ज्यादा से ज्यादा फूटा हो अगर आप अपनी धान की फसल में पहला खाद डाले हैं तो आपको पहला खाद के रूम में क्या क्या चीजिय लेनी हैं किसन भायो मैं बताना चाहूंगा आप किसनमायों 40-45 kg प्रती एकड़ के हिसाब से आपको इउरिया लेनी है और इसके साथ साथ आपको लेना है किसनमायों धनुका का धनजाइम गोल्ड धनुका का धनजाइम गोल्ड आप अपनी इउरिया के साथ जरूर मिलाने ताकि आपके जो धान के पोधे हैं उनमें ज्याद का धना का पूरा फूरा खेत कल्लों से भर जाएगा और इसके साथ जो फाइड़े हैं धन्जाइम गोल्ड के वह भी मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा किसनमायों धन्जाइम गोल्ड क्या करता है आपके धन की फसल में किसनमायों ये जो है आपके धान में लगबग 15-20 दिन के तक आपके धान की फसल जो है बिल्कुल पीली नहीं पड़ सकती है और इसके तमाम फाइदे हैं किसनवायों तो आपके पहली इरिया के साथ धनजाइम गोल्ड को जरूर ले लें किसनवायों ताकि आपके धान की फसल से अच्छी खासी पैदावार आपको मिल सके किसनवायों तो उम्मीद करता हूँ हमारी जानकारी और वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दें लाइक के साथ साथ ज्यादे से ज्यादा हमारी किसनवायों को सेर जरूर करें चैनल पर पहली बार है तो क रिप्या करके चैनल को सब्सक्राइब जरू करने धन्यवाद